देखिए, आज इस वीडियो में बात करेंगे लैंड एक्वायरेशन के बारे में, भूमि अधिग्रहण के बारे में। यदि आपकी ज़मीन सरकार के किसी भी परियोजना में, किसी भी परियोजना में जा रही है तो वहाँ पे कितना मुआवजा मिलना चाहिए कानून के अकॉर्डिंग, और कितना मुआवजा मिलता है गांव की ज़मीन, शहर की ज़मीन, और मुआवजा के बाद भी आपको क्या-क्या मिलता है वो सब कुछ आपको बताएंगे, ठीक है। इससे पहले आपसे कहूँगा, यदि आप इस टॉपिक या किसी भी कोई भी सलाह लेने के लिए आप हमारी टीम से कांटेक्ट करना चाहते हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है। आते हैं अपने टॉपिक पर। भूमि अधिग्रहण अधिनियम 2013 की धारा 30 जो है वो प्रावधान करती है मुआवजा के बारे में, ठीक है। अब ये धारा 30 आप देख सकते हैं और नहीं देख सकते तो आप समझ लीजिए, समझने के बाद भी आप एक बार जरूर देख सकते हैं, ठीक है। तोषण का दिया जाना यानी कि हर्जाने का दिया जाना, उसके बारे में प्रावधान करती है। क्या प्रावधान करती है? कलेक्टर संदत्त किए जाने वाले संपूर्ण प्रतिकर का अवधारण करने के अंतिम अधिनिर्णय पर पहुंचने के लिए शत प्रतिशत प्रतिकर की रकम के समतुल्य तोषण की रकम देंगे, ठीक है। अब देखिए, एक इसमें स्पष्टीकरण और है, मैं आपको समझा दूं, बहुत आपको समझा दूंगा बिल्कुल शुद्ध भाषा में कि देखिए, जैसे मान लीजिए आपकी कोई दस हजार रुपए की जमीन है उदाहरण के तौर पे, जिसका बाजारी मूल्य जो है, सर्किल रेट जो है वो दस हजार रुपये है आपकी ज़मीन का। सरकार यदि उसे अधिग्रहण करेगी, ठीक है, तो उसी के हिसाब से आकलन करेगी जो उसकी सर्किल रेट है। या ऐसा भी हो सकता है कि अगर मान लीजिए आपकी ज़मीन वहाँ पे सर्किल रेट दस हज़ार है, लेकिन ज़मीन बीस हज़ार में बिक रही है वहाँ पे, तो आप जो रजिस्ट्रियाँ हुई हैं आसपास वो भी दिखा सकते हैं कलेक्टर को कि महोदय ये देखिए, ये रजिस्ट्रियाँ यहाँ पे बीस हज़ार रुपये वर्ग, मान लीजिए बीस हज़ार रुपये कीमत है वैसे, ठीक है, तो उस पर डिसीजन लेंगे डीएम। अन्यथा आपको दस हज़ार के हिसाब से ही वो मानेंगे कि हाँ इसकी कीमत दस हज़ार रुपये है, ठीक है। अब मान लीजिए सर्किल रेट में आपकी ज़मीन दस हज़ार रुपये की है, तो दस हज़ार वो रुपया तो आपको हंड्रेड परसेंट मिलेगा ही मिलेगा, प्लस ये धारा तीस ये कहती है तोषण के संबंध में, यानी कि मुआवजे के संबंध में स्पष्टीकरण कि संदेह, देखिए इसमें क्या किया गया है कि प्रतिकर की रकम अलग होगी और तोषण की रकम अलग होगी। यानी कि जो आपकी जमीन का दस हजार एक्चुअल जो वैल्यू है वो तो मिलेगी ही मिलेगी, प्लस उसके सौ परसेंट यानी कि दस हजार रुपए ही आपको मुआवजा के तौर पे दिया जाएगा, ठीक है। तो वो बाजार के मूल्य से दोगुनी जमीन आपकी सरकार अधिग्रहण करेगी। स्पष्ट है। आप चाहें तो इसकी मुझसे रूलिंग, कानून मुझसे कांटेक्ट करके डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, आप प्राप्त कर सकते हैं। जो शहर की जमीन है वो आपकी जाएगी सर्किल रेट से दो गुने की। क्यों? क्योंकि एक तो आपका जो सर्किल रेट है वास्तव में वो भी आपको मिलेगा, दूसरा आपको मिलेगा तोषण की रकम, यानी कि हर्जाने की रकम आपको मिलेगी। तो कितने में चली गई आपकी जमीन? दो गुना में। अब गांव के लिए ये अलग नियम है, गांव के लिए नियम क्या है वो आप देख लीजिए। देखिए इसी की अनुसूची ठीक है, प्रावधान ये करती है कि यदि ग्रामीण क्षेत्र में है, ठीक है, तो ग्रामीण क्षेत्र में जो भी रकम है, ठीक है, उसको गुणा कर दीजिए आप दो से, यानी कि दस हज़ार की आपकी जो जो रकम है, ठीक है, जैसे मान लीजिए दस हज़ार की ज़मीन है आपकी, ठीक है, तो आपको दो से गुणा कर दीजिए तो आपकी हो गई कितने, बीस हज़ार की ज़मीन, प्लस सौ परसेंट जो तोषण यानी कि हर्जाना आपका। तो इस प्रकार से आपकी गांव की ज़मीन जो है वो और अधिक में जाएगी और अधिक पैसों में आपकी ज़मीन अधिग्रहण की जाएगी। इसमें एक और नियम है कि यदि मान लीजिए आपको पैसा टाइम से नहीं मिलता है, मान लीजिए आपकी भूमि अधिग्रहण कर ली गई है और पैसा आपको एक साल बाद मिल रहा है, ठीक है, तो जिस दिन आपकी भूमि अधिग्रहण की है उस टाइम से 12% के हिसाब से आपको वो भी अलग से मिलेगा। प्लस यदि आपकी उसमें बोरिंग है, आपकी उसमें पेड़ है, आपके उसमें टीन सेट लगा है, कोई अन्य आपने उसमें लगाया है, तो उसका खर्चा प्लस मुआवजा अलग से आपको मिलेगा। आप बिल्कुल ही निश्चिंत रहें, ठीक है। तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, महत्वपूर्ण वीडियो पाएं और मुझसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं।